देश भर में किसानों के लिए राहत भरी खबर आई है। कैबिनेट की मीटिंग में देश के किसानों के हित में सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने जानकारी देते हुए कहा है कि मीटिंग में किसानों को लोन पर विशेष छूट देने को मंजूरी दे दी गई है। केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री ने जानकारी देते हुए कहा है कि किसानों को तीन लाख रुपए तक के छोटी अवधि वाले लोन पर अब एक दशमलव पाँच फीसद छूट का प्रावधान होगा। कैबिनेट की मीटिंग में नए फैसले के तहत साल दो हज़ार बाईस तेईस से अगले साल दो हज़ार चौबीस पच्चीस में एक्स्ट्रा बजट का प्रावधान भी रहेगा। फैसले के अनुरूप इस स्कीम के लिए तीन साल की अवधि के लिए सरकार ने चौंतीस हजार आठ सौ छप्पन करोड़ रुपए का एक्स्ट्रा बजट भी रखा है। आपको बता दें कि मोदी सरकार के नेतृत्व में हुई कैबिनेट बैठक में इस फैसले को लिया गया है। सरकार द्वारा इंटरेस्ट सबवेंशन ने सभी बैंकों और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को शामिल किया है, यानी देश के किसानों को सभी पब्लिक सेक्टर बैंक, निजी बैंक, रीजनल रूरल बैंक से लेकर स्मॉल फाइनेंस बैंक में छोटी अवधि वाले लोन पर विशेष छूट मिल सकेगी। Bureau report, Market Times T V.